स्वागत है आपका Q&A के एक नए एपिसोड में। पहला सवाल सलार मूवी से है। सलार मूवी से तीन क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है Salaar Hindi OTT release date. अगला क्वेश्चन है सलार मूवी हिट हो गई है क्या नहीं। अगला क्वेश्चन है ब्रो आप कभी भी मेरा आंसर नहीं देते हैं, प्लीज बता दो सलार मूवी का फाइनल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन क्या है। मैं बांग्लादेश से हूँ, आपका बिग फैन। पहले मैं लास्ट के दो क्वेश्चन का आंसर देता हूँ। हाँ भाई, सलार मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट हो गई है। बात करें बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, सलार मूवी का वर्ल्ड वाइड शेयर कलेक्शन है 352.88 करोड़, ग्रॉस कलेक्शन है 690.50 करोड़। ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर हिट हो चुकी है। अभी तक इस मूवी का प्रॉफिट हुआ है 6.20 करोड़। हाँ, आपने सही सुना, इस मूवी को सिर्फ प्रॉफिट हुआ है 6.20 करोड़ का, क्योंकि इस मूवी का बजट बहुत हाई था। अभी कुछ लोग कहेंगे कि इस मूवी के जो प्रोड्यूसर हैं वो तो कह रहे हैं कि इस मूवी का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 700 करोड़ से ज्यादा का हो चुका है। प्रोड्यूसर का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन का डाटा अलग ही चल रहा है। मैं जो डाटा आपको दिखा रहा हूँ ये ट्रैकर्स के तरफ से दिए गए हैं। जो लोग तेलुगु मूवी के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को ट्रैक करते हैं उन लोगों ने ये डाटा दिया है। मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि ये डाटा 100% एक्यूरेट है, लेकिन लगभग इस मूवी को प्रॉफिट इतना ही हुआ है। ओके, अब हम बात करते हैं सलार मूवी के हिंदी ओटीटी release date के बारे में। तो कुछ न्यूज निकल के आ रहा है कि सलार मूवी हिंदी में आपको 17 फरवरी को देखने को मिल सकती है नेटफ्लिक्स पर, लेकिन अभी कुछ भी ऑफिशियली कंफर्म नहीं हुआ है। अगला सवाल है नितिन की नेक्स्ट मूवी। नितिन की नेक्स्ट मूवी का टाइटल है Robin Hood. First look poster को आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस मूवी के फीमेल लीड रोल में आपको दिखेंगी श्रीलीला। इस मूवी को डायरेक्ट कर रहे हैं वेंकी कुडुमुला, जिन्होंने नितिन की सुपरहिट मूवी भीष्मा को भी डायरेक्ट किया था। अगला सवाल, bro Panchayat season three update please. Panchayat season three 15 जनवरी को रिलीज होने वाली थी, लेकिन कुछ इश्यू की वजह से रिलीज नहीं हुई। अब ये मूवी आपको शायद फरवरी के महीने में देखने को मिल सकती है। ऑफिशियल डेट को अभी कंफर्म नहीं किया गया है। जैसे ही कंफर्म होता है मैं हमारे Telegram Channel पर पोस्ट कर दूंगा। आप चाहें तो आप हमें वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। अगला सवाल शिवा गेमर चैनल से है, रवि भाई हनुमान मूवी का बजट कितना है और मूवी हिट हुआ क्या? इस मूवी का बजट है 13.50 करोड़। इस मूवी का 15 दिनों का शेयर कलेक्शन हो चुका है 130.42 करोड़ और ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है 244.85 करोड़। इस मूवी को अभी तक प्रॉफिट हो चुका है 99.92 करोड़ का। यह मूवी हिट नहीं, ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर हो चुकी है। हमने कल शाम को ही हनुमान मूवी का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन और फाइटर मूवी का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन हमारे Telegram Channel पर पोस्ट कर दिया था। अगला सवाल है आरसी सिक्सटीन मूवी अपडेट। कुछ न्यूज निकल के आ रहा है कि आरसी सिक्सटीन मूवी के शूटिंग को इसी साल मार्च के सेकेंड वीक से शुरू कर दिया जाएगा और इस मूवी के टीम प्लान कर रहे हैं मार्च के फर्स्ट या फिर लास्ट वीक तक इस मूवी के एक कॉन्सेप्ट लुक को रिलीज करेंगे। और न्यूज ये भी है कि इस मूवी में जो रामचरण का लुक होने वाला है वो बिल्कुल ही अलग होगा। इस तरह का लुक आपने रामचरण का पहले कभी भी नहीं देखा होगा। अगला सवाल है 2026 में अजय देवगन की कौन सी मूवी आएगी भाई प्लीज बताओ। दो में आपको अजय देवगन की दो मूवी देखने को मिलेगी। पहली मूवी है शैतान, ये मूवी आपको 8 मार्च को देखने को मिल जाएगी हिंदी लैंग्वेज में थिएटर्स में। अगली मूवी है मैदान, ये मूवी आपको इसी साल ईद पर देखने को मिल जाएगी थिएटर्स में। देवरा मूवी का रिलीज डेट पोस्टपोन हो चुका है, तो उसी डेट के आसपास आपको अजय देवगन की ये मूवी देखने को मिल जाएगी। ऑफिशियल डेट को मेकर्स बहुत ही जल्द अनाउंस कर देंगे। अगला सवाल है भाई S S M B twenty nine movie की शूटिंग कब स्टार्ट होगी, प्लीज सवाल ले लेना। राइटर विजेंद्र प्रसाद ने कहा है कि इस मूवी का स्क्रिप्ट का काम अब पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है और रिसेंटली महेश बाबू तीन से चार दिनों के लिए यूरोप भी गए थे इसी मूवी रिलेटेड कुछ काम के लिए। इस मूवी की शूटिंग को बहुत ही जल्द शुरू कर दिया जाएगा, शायद एक से दो महीने के अंदर ही इस मूवी के शूटिंग को शुरू कर दिया जाएगा। और मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं, महेश बाबू इस मूवी के लिए कोई भी फीस नहीं लेने वाले हैं। हाँ, आपने सही सुना, चाहे इस मूवी में दो साल लगे तीन साल लगे, महेश बाबू इस मूवी से कोई भी फीस नहीं लेंगे। जैसे एस एस राजामौली मूवी के लिए कोई भी फीस नहीं लेते हैं, मूवी रिलीज होने के बाद मूवी के प्रॉफिट से कुछ शेयर लेते हैं, उसी तरह महेश बाबू भी इस मूवी से कोई भी फीस नहीं लेंगे। जब मूवी रिलीज होगी, मूवी से प्रॉफिट होगा, उस प्रॉफिट से कुछ शेयर महेश बाबू लेंगे। और न्यूज ये भी है कि जो महेश बाबू का खुद का प्रोडक्शन हाउस है, उस प्रोडक्शन हाउस का नाम आपको इस मूवी के प्रोड्यूसर में देखने को मिल सकता है। अगला सवाल प्रशांत भाई पूछते हैं, बोयापति एंड अल्लू अर्जुन मूवी कब बन रही है? कब बन रही है अभी ये कंफर्म नहीं है। कुछ लोग कह रहे हैं कि पुष्पा टू के तुरंत बाद अल्लू अर्जुन इस मूवी को करेंगे और कुछ लोग कह रहे हैं कि अल्लू अर्जुन पहले अतिली के मूवी को करेंगे और उसके बाद इस मूवी को करेंगे। अभी कुछ भी कंफर्म नहीं है, लेकिन इतना कंफर्म है कि अल्लू अर्जुन बोयापति के साथ मूवी करेंगे। अगला सवाल स्वाधीन साहू भाई पूछते हैं, भाई आइलैंड मूवी कब तक ओटीटी पर आएगी और हिंदी में आएगी क्या? तो कुछ न्यूज है कि आइलैंड मूवी आपको 9 फरवरी को देखने को मिल जाएगी तमिल लैंग्वेज में विथ इंग्लिश सबटाइटल के साथ सन नेक्स्ट पर। बात करें हिंदी रिलीज के बारे में तो कुछ न्यूज है कि इस मूवी की Hindi dubbing rights Gold Mines के पास है, तो ये मूवी कब तक हिंदी में आएगी ये बताना मुश्किल है। जैसे ही हमें कुछ कंफर्म पता चलता है हम आपको बता देंगे। अगला क्वेश्चन है Captain Miller movie OTT update. Captain Miller movie की स्ट्रीमिंग राइट्स नेटफ्लिक्स के पास है। ये मूवी आपको फरवरी के सेकेंड वीक में देखने को मिल सकती है सभी साउथ इंडियन लैंग्वेज में विथ इंग्लिश सबटाइटल के साथ नेटफ्लिक्स पर। और इस मूवी का हिंदी वर्जन आपको मार्च के सेकंड वीक में देखने को मिलेगा नेटफ्लिक्स पर। सलार मूवी की तरह पहले आपको इस मूवी का साउथ इंडियन वर्जन देखने को मिलेगा और उसके एक महीने के बाद आपको इस मूवी का हिंदी वर्जन देखने को मिलेगा।